Hi and welcome to Android application development course This is Fahad Hussain and welcome to Fahad Hussain YouTube channel As well, इसे related जितनी भी वीडियोस हैं जो के हम already discuss कर चुके हैं वो मेरे YouTube channel पर मौझूद है आप directly आने के बाद Fahad Hussain CS के जरिये से YouTube पर मुझे सर्च करके वो तमाम वीडियो से facilitate हो सकते हैं जो मैं already upload कर चुका हूँ के मेरे blog पर आ सकते हैं मेरे blog का नाम है Fahad Hussain CS blogspot.com जिस पर click करने के बाद आप वो तमाम चीजों को freely download कर सकते हैं जो के या तो हम slide form पर या फिर हम code के form पर perform कर रहे होते हैं click to download करके आप उसे facilitate हो सकते हैं तो इस session पर हम क्या सीखने जा रहे हैं या फिर क्या पढ़ने जा रहे हैं वो है Android core building block जिस तरह से हमने previous session पर activity life cycle देखी और activity को जाना इसी तरह से Android के अंदर building blocks भी होते हैं यानि वो तमाम important part जिससे मिलकर हमारा एक Android की जो application है वो create हो पाती है थोड़ा सा theoretical या पर खुश कह है क्योंकि ये तमाम चीज़ें interview level पर बड़ी important होती है अकसर लोग इन चीज़ों को ignore कर देते हैं कि यार ये तो काफी खुशक है इसमें तो सिर्फ definition बताया जा रहा है तो भाई ये definition भी आपको पता होना चाहिए कि Android में building blocks पे किस चीज़ का रोल है और वो क्या काम परफॉर्म कर रहा है तो स्टाट करते हैं तो सबसे पहले हमारे पास image है और इस image के अंदर आप देखें तो उसी core building blocks को दिखाया जा रहा है जिसकी मैं definition यहाँ पर discuss कर चुका हूँ तो सबसे पहले हम बात करते हैं activity जैसे previous slide पर भी मैंने बताया है कि activity की example हमारे desktop या फिर website के different pages पर based करती है जिस तरह से एक website पर different web pages मिलकर एक website बनाती है बिल्कुल इसी तरह से different activities मिलकर Android पर एक complete development का जो हमारा एक app होता है वो create कर रही होती है तो यही चीज़ रापनेशन पर बताई जा रही है इसको represent करता है उसके बाद बारी आती है UI की ठीक है जिसको हम view कह रहे होते हैं तो view क्या चीज़ है as a name suggest जिस चीज़ पर आपको अपने जो controllers हैं जिसके जरीए से आप अपनी request send करेंगे उस owner को जिसकी वो app है फर एक्जांपल मुझे buttons की जरुवत है मुझे text box की जरुवत है anything जो के हम normally view में देख रहे होते हैं वो तमाम चीज़ें हमें किस चीज़ को represent करवा रही होती है उस app के view की तो वही चीज़ यहां पर बताई जा रही है views, UI elements, button, labels, text, field, anything that you see in a view उसके बाद बारी आती है intent की ठीक है intent क्या चीज़ है in simple word intent की जरुवत हमें ज़्यादा तर android में उस वक्त परती है जब हम click event पर एक activity से दूसरी activity पर जम करना चाहरे होते है definition क्याती है intent is used to invoke component it is mainly used for start the service यानि हमें service को start करना उसके लिए जरुवत हो सकती है किसी activity को launch करने की जरुवत हो सकती है या किसी page को display करवाने की जरुवत हो सकती है इस चीज़ के लिए हम intent का इसनमाल करते है और इसी तरह से जैसे start में हमने discuss किया कि intent एक internal class है जिसके हम object को create करके एक activity से दूसरी activity में जर्म करवा रहे होते है इसी तरह से services देखो बहुत सारी चीज़ें android में या किसी भी application के अंदर ऐसी होती है जो user को visible होती है जो website यूज कर रहे है .net की application यूज कर रहे है या android की app यूज कर रहे है तो इसमें क्या चीज़ें इस्तमाल हो रही है तुम्हें दिख रहा है लेकिन behind क्या चीज़ें इस्तमाल हो रही है जिसके जरिए से या application काम कर रही है उन चीज़ों को services का आ जाता है ठीक है practically जब करेंगे तो वो भी बात हमें समझ में आईगी तो services से क्या मुराद है इस services is a background process background से क्या मुराद है कि user को नहीं पता सिर्फ वानर जानता है कि वो किस तरह की services को अपने उस android app के अंदर use कर रहा है that run for a long time similarly there are two type of the services local and remote दो तरह की services हो सकती है local services is accessed from within the application application के अंदर रहते वों services को use करना whereas remote services is accessed remotely from other application running on the same device यानि एक same device में रहते वे remotely मैं किसी और services को इस्तमाल कर रहा हूँ तो ये फिर remote service के options पर add होती है और local service से मुराद ये है कि उसी application पर रहे कर उसकी service को इस्तमाल करना service की definition पर आता है तो हमने service भी देख लिया उसके बाद बारी आती है content provider की content provider क्या है definition में पताया जा रहा है कि content provider are used to share data between the application यानि ये एक ऐसा building block area है जिसके जरिये से हम अपने data को एक application से send कर रहे है किसी दूसरे resource पर कोई भी resource हो सकती है मैं database की बात कर सकता हूँ मैं एक platform से एक activity से दूसरे activity में data को लेके जाना चाहता हूँ etc. उसके बाद बारी आती है fragment की ठीक है fragment को असान लफजों में ऐसे बता सकता हूँ कि for example तुमारे पास एक activity है और तुम एक ही activity में रहते हुए चाहते हो कि तुमारा जो तुमारी जो activity है वो दो हिस्सों में divide हो जाए यानि ये activity एक अलग separate नाम रखे और ये activity का part एक अलग separate नाम रखे with separate controller ठीक है इस level पर समझने के लिए मैं इस तरह से बता रहा हूँ तो definition पर क्या पता है जाता है कि fragment art like a part of the activity part of the activity क्या मुराद है कि एक ही activity को मैंने दो part में जैसे divide कर दिया तो यही वज़ा है कि इसको part कहा जा रहा है and activity can display one or more fragment on the screen at the same time यानि same time एक ही activity के अंदर मैंने दो fragment को लाकर show करवा दिया है यानि दो different UI को एक ही activity में show करवा रहा हूँ ये चीज हमारी fragment क्यलाती है उसके बाद है android-minifest.xml की file जिस तरह से अगर आपने तुमने .NET पे काम किया है तो तुम्हें पता होगा नहीं भी किया तो को issue नहीं है वहाँ पर हमारे पास web config की file होती थी जहाँ पर हम global setting किया करते थे ये पूरे project में क्या setting करने की जरूद है बिल्कुल इसी तरह से android-minifest की file करती है जोकि different activity की information अपने अंदर store करती है for example मैंने अपने android app के अंदर 5 multiple activities बनाए में है तो 5 multiple activities के जो tags होंगे xml file में वो इस manifest file के अंदर बने में होंगे जिस app को for example यानि जिस activity को मैं पहले launch करना चाहता हूँ मैं वहाँ जाकर उसकी setting करूँगा यह चीज़ क्या कर रही होती है manifest की file handle कर रही होती है जैसे content provider है, permissions है यह सारी चीज़ें इसके अंदर मौझूद है it is like a web xml file in java.ee यानि java.ee के अंदर जिस तरह से हमारे पास web.xml की file होती है बिलकुल इसी तरह से android में android manifest की file different activity को perform कर रही होती है जैसे मैंने आपको बताया तो हमने साथ ही साथ fragment को भी देख लिया और manifest को भी देख लिया और at last हमारे पास broadcast receiver है ठीक है, जो के हमारे core building block के अंदर आता है और as a name suggests इसका काम क्या है यह android का main component है जो allow करता है कि आप send या फिर receive कर सकें किसी android system या फिर application event की information को ठीक है, जैसे जैसे हम बागे जाएंगे तो यह बास समझ में आएगी कि actually यह receive और send क्या चीज़ें कर रहा है और application event से क्या मुराद है इस चीज़ के लिए यह चीज responsible होती है and at last हमारे पास android virtual device है ठीक है, it is used to test the android application without the need for mobile or tablet etc यानि अगर हमारे पास एक virtual device होती है तो हम android application के बगार ही अपने output को check कर सकते हैं कि वो finally जब mobile पर launch होगा तो वो किस तरह से दिखेगा it can be created in different configuration to emulate different type of the real devices such that जो हमारे पास virtual machine बनती है उसको भी हम android virtual device कह रहे होते है जो के या तो dalvik virtual machine के नाम से मशूर है या इसी तरह हम emulator भी बनाते हैं उसी virtual concept को यूज करते हुए जिसके जरियर से हमें output दिख रहा होता है hopefully आपको तमाम बातें किलियर होगी कि android में core building blocks क्या-क्या है और उसकी definition क्या है और वो क्या activity कर रही होती है तो कोई भी सवाल हो तो comment session पर जरूर पूछो यार कोशिश करूँगा आपको बरवक जवाब देश सकूँ उस हवाले से चैनल को subscribe नहीं किया तो चैनल को subscribe करो यार कि आपकमिंग डेज में आपको लेटस वीडियो के हवाले से आगई मिलती रहे चैनल को वीडियो को like करें और जाद जाद लोगो शेयर करें थैंक्यू